अरवल जिले के कलेर थाने के पास ट्रक से भारी मात्रा में शराब बरामद की गई है। नेशनल हाईवे एक पर दिलावरपुर राजधानी होटल के पास एक ट्रक से भारी मात्रा में शराब बरामद की गई। एसपी हिमांशु शंकर त्रिवेदी के निर्देश पर पुलिस ने ट्रक को जब्त कर लिया है। दरअसल औरंगाबाद की ओर से आ रहे एक ट्रक को रुकवाकर चालक से पूछताछ की गई तो चालक ने ट्रक में जीरे की भूसी और लैट्रिन की सीट लदे होने की बात कही, लेकिन पुलिस की पूछताछ में चालक बार बार बयान बदल रहा था। उसके हाव भाव से भी पुलिस को दाल में कुछ काला नजर आया। इसके बाद ट्रक की तलाशी ली गई तो उसके अंदर बॉक्स बनाकर छिपाए गए विदेशी शराब का पता चला। वहीं पुलिस ने ट्रक के चालक को गिरफ्तार कर लिया है। अरवल के एसपी हिमांशु शंकर त्रिवेदी ने बताया कि अलग अलग ब्रांड के तीन सौ तिरपन कार्टन शराब जब्त की गई है। विदेशी शराब के साथ चालक जसविंदर सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये शराब दिल्ली से पटना ले जाई जा रही थी। गाड़ी में लगे जीपीएस के जरिए पुलिस शराब तस्करी के मास्टरमाइंड की तलाश कर रही है। एसपी ने बताया कि शराब बरामदगी में शामिल पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया जाएगा।
विभिन्न प्रकार के उत्पादों जो सामान्य यूज़ में आते हैं उस उसके अंदर छुपा करके शराब ले जाई जा रही है। इस पर थानाध्यक्ष कलेर, डीएसपी हेडक्वार्टर विपिन और हम तीनों लोग सादी वर्दी में सादे वाहन से चेकिंग के काम में लग गए ताकि शक ना हो। और एक वैसे ही लक्षण दिखता हुआ दो तीन ट्रकों को जांच किया गया, उनमें से एक ट्रक के अंदर लगभग तीन सौ तिरपन कार्टून शराब जो है वो विभिन्न विभिन्न कैपेसिटी के कार्टून पाए गए हैं। तीन सौ तिरपन में एक सौ अड़तालीस, तीन सौ पचहत्तर एम एल के हैं, छियासी, एक सौ अस्सी एम एल के और एक सौ उन्नीस, सात सौ पचास एम एल की क्षमता वाले कार्टून हैं, जिनका कुल अंकित मूल्य यदि जोड़ा जाए तो अट्ठारह लाख चौरासी हज़ार रुपया और मार्केट रेट्स जिस पर ब्लैक में बिकती है वह लगभग वह लगभग तीन गुना है, जो कि लगभग साढ़े छप्पन लाख रुपया बनता है।
कितनी गिरफ्तारियाँ हुई है सर?
और इसमें एक गिरफ्तारी अभी तक हुई है, शेष अन्य अनुसंधान के अंतर्गत है।
शराबबंदी कानून लागू होने के बावजूद शराब की तस्करी की जा रही है। अरवल पुलिस ने शराब तस्करी के इस खेल का खुलासा किया है। उम्मीद है कि पुलिस जल्द से जल्द शराब तस्करों के सरगना को गिरफ्तार करेगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए अरवल से विश्वनाथ यादव की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।